Hey guys, welcome back. सुबह उठते ही सबसे पहले मेरा जो काम होता है वो है मुझे फ्रिज चेक करना होता है कि फ्रिज में क्या है क्या नहीं है। उसके हिसाब से फिर मैं ब्लिंकिट से या फिर स्विगी मार्ट से घर की जो भी ग्रोसरी सब्ज़ी वगैरह लगेगा वो सारी चीज़ मैं ऑर्डर करती हूँ। पहले ये सारे चीज़ मम्मी करती थी, मम्मी को ये सारी चीज़ का स्ट्रेस रहता था। इनफैक्ट हम लोग जब घर पे रहते हैं हम लोग ये सारी चीज़ में ध्यान ही नहीं देते हैं। फिर जब अकेला रहना हुआ ना तब मुझे समझ में आया कि सब्ज़ी का दाम क्या होता है, ग्रॉसरी में कितना पैसा जाता है, घर में कैसे मैनेज करके सेविंग करके चलना होता है। पहले लगता था कि जॉब करेंगे अपने पैसे से ये घूमेंगे फिरेंगे, ये हो गया सेल्फ डिपेंड। फिर जब अकेला रहना शुरू किया, फ्लैट में शिफ्ट हुए, हर एक चीज़ जब छोटे छोटे चीज़ मुझे खुद करना होता है, मैनेज करना होता है, याद रखना होता है, देन मुझे समझ में आया कि ये घर चलाने के पीछे हमारे मम्मी पापा लोग कितने मेहनत करते हैं। इनफैक्ट सभी करते हैं। और हमारे जनरेशन कितनी अजीब है, बाप माँ के पैसे से महंगे से चीज़ें खरीदते हैं एंड बहुत कूल और रिच प्रेजेंट करते हैं। एंड जो लोग अपने मेहनत से कुछ करते हैं उन्हें सोशल मीडिया में आके जज करते हैं, कमेंट करते हैं, सोचते हैं हमें तो कोई नहीं देख पा रहे, पर तुम्हारा एक कमेंट में ये दिखता है तुम्हारा परवरिश क्या है, घर का माहौल क्या है, तुम कैसे इंसान हो। बिकॉज़ उसमें दिखता है आपका एजुकेशन क्या है, आपका माहौल कैसे, परवरिश, एवरीथिंग प्रेजेंट करता है आपका एक वर्ड से। क्योंकि बात बात बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। आपका लैंग्वेज, सिर्फ गाली देना ही गंदा चीज़ नहीं होता है। आप जो भी बोलते हो, जो भी दूसरे को डिमोटिवेट करते हो, ताना मारते हो, कुछ भी गलत सलत बकते हो, उससे आपका अंदर का जो शख्सियत है वो दिखता है। तो जिसको आप दे रहे हो उसका कुछ नहीं बिगड़ रहा है, पर आपका शख्सियत पूरा दुनिया के सामने आ रही है वो कमेंट में। सो किसी को भला बुरा बोलना, कोसना, जेलिसी करना कोई फ़ायदा नहीं है। अपने ऊपर वर्क करो एंड फोकस करो, आप अपने आप को कितना अच्छा और बेटर प्रेजेंट कर सकोगे। याद रखना एक बात, अधिकार आपको दिया जाता है एंड जब प्राउड फील करते हैं या फिर जो गर्व होता है ना वो खुद से कमाया जाता है और वो आपकी है। तो ऐसा काम करो कि खुद पे प्राउड फील कर सको। किसी से जल के कोई फ़ायदा नहीं है और किसी को बुरा भला बोल के भी कोई फ़ायदा नहीं है।
और आज सुबह उठ के मैंने ब्रेकफास्ट भी बनाया, घर का काम भी शुरू किया और आज मैं बना रही हूँ पोहा, चाय और एग। ये मेरा फेवरेट ब्रेकफास्ट है। आज का दिन मेरा बहुत ही प्रोडक्टिव होने वाला है क्योंकि आज घर का बहुत सारा क्लीन भी करूँगी, ऑर्गेनाइज भी करूँगी। और आपको पता है ये जो पिंक वाला मेरा जो कर्टन है इसको मैं चेंज करने वाली हूँ क्योंकि बहुत टाइम हो गया, मैं बोर हो गई इसको देख के। और जो कर्टन मैं लगाने वाली हूँ ना वो बहुत ही क्यूट और प्रिटी सा है। घर को जब डेकोरेट करना होता है, कुछ ऑर्गेनाइज करना होता है या फिर कोई चीज़ नया घर का होम डेकोर आइटम अगर लेना होता है तो मैं बहुत खुश हो जाती हूँ। ऐसा लगता है कि पता नहीं मुझे क्या मिल जाएगा, बिकॉज आई लव इट. मुझे घर सजाना बहुत पसंद है। टॉम बाबू ना यहाँ पे खिड़की पे सुबह सुबह बैठता है क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे चिड़िया आके इधर उधर घूमते रहते हैं। खिड़की पे आके बैठता है तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। ज़्यादातर मैं इसी रूम पे ही शूट करती हूँ, इसलिए मैं चाहती हूँ कि हमेशा फ्रेश दिखे, थोड़ा सा न्यू लुक लगे, तो थोड़ा सा चेंज मैं करती रहती हूँ। बेडरूम में मेरा पेट्स रेस्ट करते हैं एंड 25 टेम्परेचर रखे ऑल टाइम, 24 घंटे एसी रहता है क्योंकि मेरे पास पर्शियन कैट है और जर्मन शेफर्ड है और उन लोगों का हेयर बहुत लॉन्ग होते हैं तो उन लोगों को बॉडी भी बहुत हीट होता है, तो लोगों को ऑल टाइम एसी चाहिए होता है। एंड जब मैं शूट करती हूँ थोड़ा सा रोशनी आए, नेचुरल लाइट में मैं शूट करना पसंद करती हूँ, तो मैं खिड़की विड़की खोल देती हूँ, तो वो लोगों को बहुत गर्मी लगती है तो वो लोग ना बेचैन हो जाता है, तो इसलिए मैं उन लोगों को डिस्टर्ब नहीं करती हूँ, तो सोचती हूँ इसी रूम पे ही कर लेती हूँ। और ये देखो कर्टन कितना प्यारा लग रहा है, है ना। बट यहाँ पे मुझे लग रहा है ना खिड़की थोड़ा सा बड़ा है, तो यहाँ पे दो पीस आया है। आई थिंक मुझे और दो लेना पड़ेगा तब जाके ये पूरा अच्छा लगेगा। मैं फटाफट से ऑर्डर कर दूंगी ताकि वो दो आउट ऑफ स्टॉक ना हो जाए, बिकॉज़ बहुत ही प्यारा है। कैसा लगा आप लोगों को कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है, ताकि मुझे भी तो पता चले कि अच्छा दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। और ये कर्टन ना सनलाइट को ब्लॉक नहीं करता है, जस्ट फैंसी। और इस रूम में वैसे भी मुझे सनलाइट को ब्लॉक करना नहीं होता है, बस फैंसी देखने में अच्छा लगे इसलिए ही मैंने इसको लगाया है। कुछ टाइम से कोलकाता में बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, ज़्यादा धूप नहीं निकलता है, मौसम वैसे ही बारिश वारिश वाला रहता है, बट गर्मी भी बहुत ज़्यादा है, ऐसा नहीं है कि ठंडा फील हो रहा है। और ये सारे बैग को मैं सेट करने वाली हूँ इस ऑर्गेनाइज बॉक्स में। अमेज़न के तरफ से ये पीआर में मुझे सिक्स फ्लोर का ऑर्गेनाइज़र बॉक्स आया है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह।
और ये स्किन केयर भी कर सकते हो या फिर आप कोई भी makeup का प्रोडक्ट रख सकते हो। ये भी एक ऑर्गेनाइज़र बॉक्स है, ये टेबल के ऊपर रखोगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। छोटू सा ड्रॉयर भी है जिसके अंदर रिंग्स हो गया, कुछ भी रख सकते हो। और यहाँ पे मैं आज फाइनली अपना बैग को सेट कर दूँगी क्योंकि मेरा बैग रखने का कोई भी जगह नहीं था। और साढ़े तीन बजे रात को मैंने शूट किया था, तो सेटअप मैं इस तरीके से करती हूँ। अगर मैं डे लाइट में नहीं शूट कर रही हूँ, नाइट में अगर शूट करना होता है तो। वैसे मुझे पसंद नहीं है रिंग लाइट यूज़ करना क्योंकि जो तार वगैरह रहता है ना वो बहुत झंझट वाला चीज़ रहता है, बट इमरजेंसी में करना तो पड़ता ही है। इस रूम में ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा सनलाइट आता है, आता है काम चलाओ टाइप, बट बहुत ज़्यादा नहीं आता है। कोई कोई प्रोडक्ट में रिक्वायरमेंट होता है लाइट का, वो भी डिटेल जो उन लोग स्क्रिप्ट भेजते हैं उसके हिसाब से भी शूट करना होता है। तो एनीवेज हो गया है और मैंने लाइव भी कर दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ अच्छे से हो चुका है। फेस्टिवल तो चल ही रही है, दुर्गा पूजा, नवरात्रि, तो आप लोग भी बहुत अच्छे से इंजॉय करना, खाना खाना, makeup करना, नई नई कपड़े। उसके बाद डिटॉक्स वाटर SHARE करूँगी ताकि आपका बॉडी भी डिटॉक्स हो जाए। बहुत सारा प्रोडक्ट मैंने ऑर्डर दिया है ब्यूटी रिलेटेड, तो कुछ प्रोडक्ट रिसीव हुआ है, कुछ प्रोडक्ट अभी भी आना बाकी है। सब कुछ एक बार में आ जाए उसके बाद आप लोगों के साथ मैं SHARE करूँगी। और मीशो से मैंने ये रग ऑर्डर दिया था, बहुत अच्छा क्वालिटी का मुझे रिसीव हुआ है। सो गाइज़, इसको मैंने सेट कर दिया, कैसा लग रहा है मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है। और रूम को भी थोड़ा बहुत जो मैंने चेंज किया है आप लोग बताना कि रूम कैसा लग रहा है, डेकोरेशन अच्छा लग रहा है कि नहीं। अगर कुछ चेंज भी करना होगा वो भी मुझे बताना। एक सिस्टर ने पूछा था, दी आप मोटिवेट कैसे रह लेती हूँ? मोटिवेट रहने के लिए आपको डिसिप्लिन मेंटेन करना होगा, वो आपके हाथ में है। आपको ये नहीं सोचना है कि संडे है लेट से उठेंगे क्योंकि आज तो चिल करेंगे, वीकेंड है। जिस दिन चिल मारने जाओगे ना, ये सोच के साथ उठोगे पूरा दिन बहुत ही लेजी जाएगा, डिमोटिवेट फील करोगे, आप प्रोडक्टिव नहीं रहोगे, बहुत सारा काम आप नहीं कर पाओगे। और सबसे बड़ी बात है, आप अपने लाइफस्टाइल को जो हेल्दी बनाने की कोशिश कर रहे हो, एक दिन के वजह से पूरा बर्बाद होगा, क्योंकि लेट से सोओगे तो फिर लेट से उठोगे तो मंडे आपका बर्बाद हो जाएगा। ये एक ऐसा वक्त होता है जो आपको अपने लिए वॉक करना है। ये जवानी है, दो दिन रहेगा, तीन दिन के दिन ढल जाएगा। अठारह से लेके पच्चीस साल तक हर लड़की को अपने गोल्स के बारे में सोचना चाहिए, अपने करियर के बारे में, अपने ऊपर फोकस करना चाहिए, क्योंकि ये जो वक्त है एक बार निकल जाएगा, दोबारा लौट के नहीं आएगा। वक्त कैसे बीत जाता है। 2024 ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला है, थ्री मंथ रह गया है। आपने कभी सोचा है कि 2024 में आपने क्या-क्या किया है? अगर अकेले बैठ के आपको ये फील हो कि मैंने ये सारे गोल को अचीव किया है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको गिल्टी फील हो रहा है तो अभी भी वक्त है, संभल जाओ। एक डायरी लो, अपने लाइफ में एक रूल्स बनाओ, अभी भी अपने आप को मोटिवेट करो एंड आज करे सो कल और कल करे तो अभी अपने आप पे ऊपर वर्क करो ताकि आपको ज़्यादा अफसोस ना हो कि ये वक्त भी चला गया, क्योंकि ये साल ये वक्त कभी भी लौट के नहीं आएगा। आपको पता है ये सारे ज्वेलर्स जो मैं अभी मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, एक टाइम पे बहुत शौक था ये सारे चीज़ मैं ख़रीदती थी, पैसा वेस्ट करती थी, पर तीन साल से मैंने बंद कर दिया है। अब जो है जैसा है जितना मैंने लिया है वो सारे चीज़ में मैं काम चलाती हूँ। और ये सारे चीज़ मैंने लिया ही क्यों था मैं सोचती हूँ, क्योंकि पैसा बर्बाद है ना, मैं इस सबको पहनती हूँ ना कुछ, पर कुछ हम लोगों को लड़कियों को होता है पहनते कुछ नहीं है बट लेने का शौक़ है। फिर धीरे धीरे मुझे समझ में आया कि मैं अपना पैसा को बर्बाद कर रही हूँ, इसलिए मैं अभी भी कोई भी कॉस्मेटिक नहीं ख़रीदती हूँ। ये सारे जो झुमके भुमके होते हैं ये सारे मैं नहीं लेती हूँ, जो अभी है वो सारे यूज़ करती हूँ। बाकी मैं अपना पैसों को इन्वेस्ट करती हूँ वो गोल्ड्स में, क्योंकि वो मुझे रिटर्न कुछ देगा। ये सारे चीज़ पैसा बर्बाद करके मुझे रिटर्न में कुछ नहीं मिलेगा। मैंने ये सारी चीज़ सीखा है अपने वक्त पे, क्योंकि कभी-कभी वक्त अच्छा रहता है कभी बुरा रहता है, तो बुरा वक्त में कुछ कॉस्मेटिक काम नहीं आता है, बट गोल्ड मेरा बहुत काम किया है, मेरा पढ़ाई तक में भी मेरा गोल्ड ने हेल्प किया है। कभी वो बात मैं आप लोगों के साथ SHARE करूँगी। इसलिए मैं अभी कोई भी कॉस्मेटिक झुमका भुमका में मैं पैसा इन्वेस्ट नहीं करती हूँ। पर हाँ, कभी वोकेशनली कभी कुछ ज़रूरत पड़ेगा, कुछ पार्टी हो गई, कुछ मैचिंग का अगर चाहेगा वो तो लूँगी, बट जो एक्स्ट्रा लेती थी वो सारी चीज़ मैंने बंद कर दिया है। मिडिल क्लास फैमिली में तभी आपको रिस्पेक्ट एंड वैल्यू दिया जाता है जब आपके पास काम हो, पैसा हो। एंड जो बोलते हैं ना वो लोग कि पैसे से सब कुछ खरीदा नहीं जा सकता है, तो भाई अगर घर पे कोई बीमार है तो आपका दुआ से और आपका प्यार से वो ठीक नहीं होगा, वो ठीक होगा दुआ के साथ साथ आपका दवा से, और दवा आएगा पैसे से। सो पैसा कमाना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, अपने पैरों पे खड़ा होना और किसी के सामने भी हाथ ना फैलाना सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो लड़कियों को अपने लिए कुछ ना कुछ तो करना चाहिए। अब 2024 भी निकल जा रहा है, सो अपने ऊपर वर्क करो, अपने लिए कुछ करो। और मेरा घर कैसा लग रहा है वो भी कमेंट में बता दो। और मैं आज आप लोगों के साथ SHARE करूंगी मेरा makeup routine. तो ये रहा लाइट का कुछ हाल, क्योंकि सूरज नहीं निकला है, थोड़ा सा बारिश बारिश मौसम है, तो आप लोगों को मैं इसी नेचुरल लाइट में दिखा देती हूँ कि मैं कैसे न्यूड makeup करती हूँ, क्योंकि मेरे पास इस वीडियो के लिए रिक्वेस्ट आया था कि दी दिखाओ। सो, मैं पहले फाउंडेशन से पहले प्राइमर यूज़ कर रही हूँ, और फाउंडेशन मैं अपना स्किन टोन का ही यूज़ करती हूँ, कोई भी एक सेट ऊपर और नीचे यूज़ नहीं करती हूँ, क्योंकि मुझे पसंद नहीं है कि एकदम स्किन वाइट लगे। तो मैं हूँ सांवली डस्की स्किन टोन, तो उसी हिसाब से ही मैं अपना स्किन का जो भी फाउंडेशन का कलर है मैं अपने स्किन के टाइप्स के हिसाब से ही मैं लेती हूँ हमेशा।
और मैं कोई भी कंसीलर यूज़ नहीं करूँगी, मुझे केकी लुक पसंद नहीं है। makeup ऐसा करो ताकि आपका जो फीचर्स है उसको इन्हेंस करो, अपने आप को चेंज नहीं करना है। तो makeup को अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे मैं चीक में थोड़ा सा मैंने ब्लश ऑन लगाया है और उसको भी अच्छे से मैं ब्लेंड कर लूँगी। एंड ये सारी चीज़ को मैं सेट करने के लिए यहाँ पे मैक स्टूडियो कॉम्पैक्ट लगा रही हूँ। बहुत अच्छा है, मेरा ऑयली स्किन में बहुत अच्छे से वर्क करता है। और इसको भी जस्ट थोड़ा थोड़ा टचअप करना है ताकि वो जो दाग लाइन आ जाता है, केकी हो जाता है, वो सारी चीज़ ना हो, बट स्वेट भी ना हो, इसीलिए थोड़ा सा कॉम्पैक्ट लगाना भी ज़रूरी होता है ताकि makeup अच्छे से सेट हो जाए। यहाँ पे मैं न्यूड आई पैलेट यूज़ कर रही हूँ के बाई कटरीना। बहुत अच्छा पैलेट है, इसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हो और रीज़नेबल प्राइस में ही आता है। हरा, नीला, पीला ये सारे कलर मैं यूज़ नहीं करती हूँ क्योंकि उसको अच्छे से ब्लेंड करना होता है, फिर मिक्स मैच करके लगाना होता है। और मेरा जो सिंपल गो टू makeup रहता है वो न्यूड में ही चल जाता है। आईब्रो को भी अच्छे से ड्राइंग नहीं करना है, जस्ट जहाँ पे गैप है उसको ही फील करना है ताकि नेचुरल लुक लगे। एंड पूरा makeup जब हो जाए तो सेटिंग स्प्रे लगाना कभी भी भूलना मत, क्योंकि ये आपको makeup जो भी आपने किया है वो अच्छे से सेट भी कर देता है एंड बहुत लॉन्ग लास्टिंग भी रहता है। बेस पूरा कंप्लीट होने के बाद मैं लिपस्टिक लगाती हूँ। तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन है मेरा न्यूड लिपस्टिक का लाइनर का। मैं न्यूड लिपस्टिक ही ज़्यादातर लगाती हूँ क्योंकि वो ज़्यादा अच्छा लगता है मेरा फेस टोन में, मुझे ऐसा लगता है एंड बहुत ही नेचुरल लुक देता है। एंड लिपस्टिक का भी कुछ ऐसा ही ज़्यादा एक्सपेंसिव लिपस्टिक कुछ नहीं लगाती हूँ, बस नायका का या फिर किया ब्यूटी का लगा लेती हूँ, अच्छा होता है। एंड लिपस्टिक को कभी घिसना नहीं है, अगर डे टाइम पे जा रहे हो ना थोड़ा सा लेके जस्ट डैब डैब करना है, जो भी एक्सेस रहता है वो रिमूव कर लो, that's it, good to go. बस मैं रेडी हो चुकी हूँ। गले पे मैंने फाउंडेशन ज़्यादा नहीं लगाया था क्योंकि मेरा गले पे जो चेन है ना उसमें मुझे थोड़ा सा एलर्जी हो गया था, थोड़ा सा ना इचिंग हो रहा है, तो इसलिए मैंने उसको इग्नोर किया। तो दैट्स इट, यही रहा मेरा सिंपल सा makeup लुक जो मैं करती हूँ, ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। और इसी के ऊपर ही अगर ज़्यादा मुझे थोड़ा सा और ब्राइट लुक चाहिए तो मैं लिपस्टिक को चेंज करके कभी मैं रेड लिपस्टिक ऐड कर लेती हूँ तो वो थोड़ा सा और ब्राइट लगता है। दैट्स इट, यही रहता है मेरा all time go to makeup. इससे ज़्यादा मुझे makeup करना नहीं आता है। मस्करा भी मैं सिर्फ एक कोट ही लगाती हूँ, वो ना नेचुरल सा एक लुक देता है। तीन चार कोट लगाओगे ना तो वो बहुत ज़्यादा भारी भारी लगता है मेरा लैसेस और मुझे वो नेचुरल भी नहीं लगता है। तो मुझे लगता है एवरी डे के लिए या फिर नेचुरल लुक अगर चाहिए, न्यूड makeup चाहिए तो जितना हो सके कम प्रोडक्ट यूज़ करो, मिनिमम प्रोडक्ट यूज़ करो, ताकि आपको फीचर्स को इन्हेंस भी करेगा, आप अच्छे भी दिखोगे एंड सच में वो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मेरा मस्करा थोड़ा सा नीचे लग गया था तो मैंने तीन सेट डार्क कंसीलर दे के उसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया, वो तो सॉर्ट आउट हो गया।
सो गाइस, मेरा makeup कैसा लगा कमेंट करके बताना। बहुत ही कम लाइट में मैंने शूट किया है तो पता नहीं आप लोगों को सही से दिखेगा नहीं दिखेगा, प्लीज़ जज मत करना क्योंकि मुझे उतना अच्छे से makeup करना नहीं आता है। और मैंने रिंग लाइट इसलिए यूज़ नहीं किया क्योंकि रिंग लाइट में फिर भी थोड़ा सा स्मूथ दिखता है, मुझे नेचुरल लाइट में दिखाना था कि एक्चुअल में मैं जो makeup करती हूँ वो आपको कैसा दिखेगा। जैसे आप वन टू वन किसी के साथ बात कर रहे हो तो सामने से आप कैसे दिखोगे, इसलिए मैंने नेचुरल लाइट पे ही शूट किया है। जब भी मैं सूट पहनती हूँ मैं अपने कानों के बीच में इतना हाथ फेरती हूँ, मुझे ना पूरा फील होना चाहिए कि हाँ मैं देसी लग रही हूँ। ऐसे हरकतें तो मैं करती रहती हूँ। एनीवेज, makeup करके अपने आप को चेंज नहीं करना है, makeup करके अपना ब्यूटी को इन्हेंस करना है ताकि कॉन्फिडेंट फील करे और प्रेजेंटेबल दिखे। तो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना मेरा makeup लुक। और आप लोगों को मैं दिखाती हूँ कैसा हाल है बाहर का। बहुत ज़्यादा ख़राब हाल है। अब बारिश भी होने वाला है शायद, धूप बिल्कुल भी नहीं है ना रोशनी था, थोड़ा सा लाइट आ रहा था तो मैंने उसी से ही शूट किया है क्योंकि खिड़की के सामने मैं शूट कर रही थी और पूरा रूम देखो कितना डार्क है क्योंकि उतना ज़्यादा लाइट तो नहीं है और रिंग लाइट यूज़ करती तो स्मूथ दिखता, तो आप लोगों को मैं कैसे दिखा पाती कि नेचुरल में कैसे दिखोगे जब ऑन टू ऑन आप किसी से बात करोगे। और मुझे पूरा नेचुरली दिखाना था कि कैसा दिखता है। That's it. तो चलो रेडी सेडी हो गई हूँ, लेट भी हो चुका है। अब जा रहे हैं हम लोग घूमी घूमी करने साउथ सिटी मॉल और आज मैं करने वाली हूँ shopping. क्या shopping, चलो दिखाती हूँ। এখন पुजो पुजो लागছে। सच में कोलकाता इतना खूबसूरत लगता है दुर्गा पूजा में, चारों तरफ लाइट, लोग अच्छे अच्छे नए नए कपड़े पहनते हैं, घूमते हैं, इंजॉय करते हैं। दुर्गा पूजा में कोलकाता बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। अब तो सिर्फ बाकी है ढोल बजने का, उसका शोर शराबा अलग रहता है। बचपन में दुर्गा पूजा में अपने दोस्तों के घर जाती थी सिर्फ कोकोनट लड्डू खाने के लिए क्योंकि मुझे बहुत पसंद था। सो, यहाँ पे मैं वॉच लेने आई हूँ। मुझे एक वॉच चाहिए जो अभी जस्ट लॉन्च हुआ है, कीर्ति सनन ने वो पहना था, मुझे देखते ही बहुत ज़्यादा पसंद आ गया है। और ये वॉच इसलिए मैंने लिया था क्योंकि इस टाइप का वॉच नहीं था, थोड़ा छोटा डायल हो और ये वेस्टर्न में भी अच्छा लगेगा, इंडियन में भी अच्छा लगेगा। और इसका जो चेन है ना वो ब्रेसलेट टाइप है, तो इसीलिए मैंने इसको बाय किया है। फॉसिल का वॉच वैसे ही बहुत अच्छा होता है, मॉडल अच्छा रहता है एंड सबसे अच्छी बात है क्वालिटी, क्वालिटी वाइज भी अच्छा होता है। हाँ एक्सपेंसिव होता है बट क्वालिटी भी अच्छा रहता है।
मैं तो सिर्फ वॉच लेने आई थी, पर गेसेस का जो बैग का न्यू कलेक्शन आया है और मुझे इतना अच्छा लगा ये बैग, बट इतना एक्सपेंसिव है तो मैंने ना पहले सोचा कि मुझे लेना है नहीं लेना है, पर इसको अगर लेके नहीं जाऊंगी तो मुझे पता है कि मैं इसके बारे में ही सोचूंगी, तो मैंने ले लिया कि चलो Samrin खुद को गिफ्ट कर ही दो। बैग मैंने ले लिया, बट उसके बाद जब मैं पेमेंट कराने गई मुझे लगा झटका, बट कोई बात नहीं। फिर मैं आके फिर मैं बैग देख रही थी और ब्लैक वाला बैग मुझे फिर अच्छा लग गया था, पर मैं अभी इसको नहीं ले सकती, इसको मैं बाद में लूँगी। साउथ सिटी मॉल बहुत अच्छे से डेकोरेट करते हैं, हर साल नया नया थीम ट्राई करते हैं एंड बहुत ही प्यारा लगता है। तो मैंने सोचा मैं आप लोगों को भी दिखा दूं ताकि आप लोग भी दर्शन कर लो। ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ ईद में ही फेस्टिवल को सेलिब्रेट करती हूँ, मैं दुर्गा पूजा में भी अपने दोस्तों के घर जाती हूँ, मेरा कुछ कलीग्स हैं मैं उन लोगों के घर जाती हूँ, बहुत अच्छे से इंजॉय करती हूँ। तो उन लोगों को घर जाना है तो इसलिए मैंने पाकिस्तानी सूट ले लिया दो, ताकि मैं अच्छा अच्छा न्यू न्यू कपड़ा पहन के जा सकूँ। और यहाँ का ह्यूज कलेक्शन भी है, बहुत अच्छा है। सो, उसके बाद मैं आ गई शॉप में मिठाई लेने के लिए नहीं, यहाँ पे मैं बड़ा पाव लूँगी, ढोकला लूँगी और बेक किया हुआ यहाँ पे कुछ नमकीन मिलता है, रोस्टेड भी मिलता है, वो मैं ले लेती हूँ।
आज तो बहुत सारा shopping हो चुकी है मेरी, तो अब चलती हूँ घर के तरफ। बहुत अच्छे से लाइटिंग भी लग चुकी है, दो चार दिन में और अच्छे से लाइटिंग लग जाएगी तो और खूबसूरत लगता है दिखने में। संडे को मेरा ब्लॉग आता है और आप लोगों को इन्फॉर्म भी नहीं कर पाई थी, मुझे इमरजेंसी में घर जाना पड़ा था। सो ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना। I hope मेरे साथ आप लोगों ने भी आज का दिन इंजॉय किया होगा, ब्लॉग आप लोगों को अच्छा लगा होगा। एंड ब्लॉग अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ जो लोग चैनल पे न्यू हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को LIKE कर देना और फीडबैक ज़रूर SHARE करना। फिर मैं मिलती हूँ आप लोगों के साथ नेक्स्ट ब्लॉग में। खुश रहो, अच्छे से रहो और इन्जॉय करो। Bye, love you all.